ग्लेन मैक्सवल ने रूतु राज गायकवाड के तुफानी सतक पर फेरा पानी और श्टेलिया ने जीता तिसरा मैच बताएंगे पूरी खबर इससे पहले हमारे इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और श्टेलिया ने बारत को गोआ आटी के बारसा पारा स्टेडियम में खेले के 30-20 मैच में 5 वीडियो से हरा दिया है बारत ने पहले बले बाजी करते हुए 20 ओवर में 3 वीडियो को कर 222 रन बनाए इसके जवाब में और श्टेलिया ने गिलिन मैक्सवल के सतक की बदोलत 20 बारत के लिए रवी वीडियो के लक्षे का पीछा करने उत्री ऑस्टेलिया की टीम को ट्रेविस हैड और हार्डी ने दमाकेदार शुरुआ दिलाई हार्डी 12 गेंद में 16 रन बनाकर आउट हुए उस्टेलिया का पहला विकेट 47 के स्कोर पर गिरा इसके बाद ट्रेविस हैड 14 गेंद में 35 रन बनाकर आउट हुए आवेश कान ने उन्हें आउट किया था रवी विश्णोई ने जोस इंगलिस को पविलिन का रास्ता दिखाया था मार्क्स और मैक्सवेल के बीच अच्छी साज़ेदारी हुए 26 गेंद में 17 रन बनाकर आउट हुए टीम में डे टीम वेट 16 गेंद में 28 रन बनाकर नाबाद रहे इससे पहले बारत ने उस्टरिया के खिलाप पहले बले बाजी करते वी रितुराज के सतक की बदलत 20 ओवर में 13 विखेट को कर 222 रन बनाए थे बारत के रितुरियाज गाईकोळ ने सरवादी के 1200 रन बनाए पहले बले ब विकेट के लिए 57 रन की साज़ेदारी हुई शुरीगुमारी यादव 29 गेंद में 49 रन बनाकर आउट हुए रितुराज गायकवाड और तिलक राजवर्मा के बीच 69 गेंद में नाबाद 141 रन की साज़ेदारी हुई तिलक वर्मा 31 और इतुराज 57 गेंद में 123 रन बनाकर नाबाद लोटे गाइकवाड ने अपनी पारी में साथ चके और तेरा चोकी लगाए अस्टलिया के तरफ से जैसन, बहरेंडोर्फ, केन, रिचर्ड सन और आरोन हार्डी ने एक एक विकेट लिए तो दोस्तो ऐसे भी और भी इंपॉर्मेटिव विडियोज के लिए हमारे इस चैनल को लाइक सेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें